अलो जी सुरोत्यों की भारी मांग पर मैं आपको आज सिखाने जा रहा हूँ पहले मैं एक दर बनाया था प्रॉपर सिखाने पाया था तो मैं एक बात बताना चाहता हूँ आपको सबसे पहले ये बहुत टेस्टी बनता है मज़ा ही आ गया था बिल्कुर डिफरेंट या फ्रेंच टोस्ट पर मैंने इसका नाम रखा है कैली अंडा टोस्ट सॉरी टोस्ट भी साथ कहना चाहिए था मेरे मूँ में कुछ था मैं गल्ब कर रहा था सो कैली अंडा टोस्ट आज इतना अच्छा मैं आपको बना के दिखा हूँगा बहुत ही इजी रेसिपी है अपने पन के इसमें सीट देना है खुली प्लेट में भी आंडा पननेका बखरा इस वाद है ये नाक लग रहा है और ये अधर को अर्फ को बंद करें अब अपना कैली अंडा बना नाशिरू कर का अद्दा चम्छा आप इसमें नाक की सीट में सीट दें हए और इसके बाद हम डालेंगे यह अगर आपके घर में नहीं तो कुछ टेंचन यह यह। है इसको क्या होते हैं सेनिमन यह सेनिमन है यह यह इसको भी आपने चुटकी सी मासा सा डालना है मतलब ये मैं कलोले करने हट नहीं रहा हूँ ये तो मुच्छे मणगी है और मासा साइस में दूद डाले ये देखो बहुत थोड़ा सामने इसमें दूद डाला है और अब ये पूरा गुंग दूड़ा हो गया है हामने इसको मिक्स कर लिया है अगर आपका मिक्स अच्छी तरीके से नहीं होता है तो आप I need my spoon ले ले मेरे हाथ में ये था तो मैं इसी में ही कर रहा हूँ अगर आपकी डिश कहीं भी खराब हो जाती है तो आपने डॉंडी नहीं पीटनी है कि हमारी डिश खराब होगी है क्योंकि ये अंड़ा है और अंडे का कभी भी भंडा बन सकता है आपको बता है हम कभी भी इसका आमलेट बना लेंगे लेकिन आप टैंचन मतले हैं आज आमलेट नहीं बनेगा आज बहुत ही अच्छी डिश बनने वाली है आप देखते जाएं मखणा बटर मखण होता है कि मखण मखण होता है ये भी आप जरूर हमें बताएं आपने एक बटर की चौर स्टिकी को फ्राइबेन में सीट लेना है उसके बाद चुरलू से इसको चारू तरफ गुमाते हुए आपने पूरा केरे केरे में इसको कबर कर लेना है आपने अपनी ब्रेड को चकना है और ऐसमें ऐसे ऐसे कर लेना है थोड़ी सी ब्रेड के कुटकतर यह कर रही है यह मैं ड्रामा कर रहा हूँ आपने इसको न दोनों तरफ से पूरा लबेड लेना है यह देखो लिबढ रही है बुरी मुझे लगता है दो अंडे दो जन के लिए प्रयाप्त है एक जन के लिए एक अंडा प्रयाप्त होगा So, यह आपने ऐसे इसको काठा कर लेना है, बाद आपने ये चुरलू लेना है, इस चुरलू का मुझे नाम नहीं पता है, लेकिन ये ऐसे होता है, जुर्लू, ये दूने चीज़े काठी होती है, तो छीज़ी चाकी जाती है, थोड़ा ध्यान रख रहा है आपकी ब्रेड पूल ही हो सकती है अब मैं थोड़ा बांद करके चकूँगा जी फाइनली हमने इसको इधर ट्रांस्वर कर लिया है बड़ा ही भारी सौधा था मुझी तो सांस पूल गी है इसको चाकते चाकते अब मैं इसको चाकके उदले पास करना बहुत थोड़ी सी जम मासी सी मतलब मासा सी मासा सी ब्राउन शोगर आपने इसमें और पूक देनी है उपर एक बात यहां बतानी बड़ी जरूरी है मैं मजाक नी कर रहा हूं यह देखने में ऐसे लग रहा है कि बहुत इजी रेसिपी है लेकिन इस एफन आसम मैंने इसा टेस्ट कभी अपनी लाइफ में किसी फ्रेंच टोस्ट का नहीं खाया जो कैली आंडे का टोस्ट आ रहा है मतलो सौरी सुआद आ रहा है कि इसका भी सैड उसको भी हम ऐसे ही काठा करके उसको भी हम पकाएंगे और इसके ओपर भी मासा सी ब्राउन शोगर पूक एंग यह प्यार और टेस्ट से बनती है और प्यार टेस्ट के सामने हेल्थ कॉंशिनेस जो है वो टिकती नहीं है वो भग जाती है लोक अट इस ड्यूटी आई नीड माई कांटा शुरी राइट नहीं वाव मेरे कहने पे एक बार अपनी डाइट को साइड पे रखके इसका स्व डाली है अपनी बटर की और इसको पर यह सीट दिया है इससे जादा इसमें कुछ नहीं सारा ओाइल फ्री है और शुगर फ्री है लोक अट इस ब्यूटी और जो फ्रेग्रेंस आ रही है ना आफ दा येर आ रही है यतनी अच्छी समयल आ रही है मैं आपको बता नहीं सकता हूँ गाइज आप बनाएं इंज्वाएं करें अपने टीड में डालें इसको और अश अश कर उठेंगे आप ओके गाइज ओवर एन आउट आपके सामने है केली एंडर टोस्ट